आज हम बनाने वाले हैं बोनलेस चिकन बिर्यानी थोड़ा टाफ होता है क्योंकि अगर हमने उसको ज्याला पका दिया तो चिकन हार्ड हो जाता है कम पका दिया तो चिकन कचा रह जाता है तो आज हम एक पर्फेक्ट बिर्यानी बनाने वाले हैं और इसको बनाने वाले हैं बिना कुकर के तो बहुत सारे लोग जिसके पास कुकर नहीं है यह मैंतर ट्राइ कीजिए मुझे बस आप 10 मिनिट दीजिए और यह वीडियो फुल देखिए ताकि आपको एक पर्फेक्ट जानी कैसे बनाए वो आजाएगा इफ यू लाइक द वीडियो देन प्लीज दू सब्सक्राइब तो आप चैनल इस गरीब को हम कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और आई यह वीडियो देखते है कि कैसे बनाएंगे एक बहतर बोनलेस चिकन बिर्यानी तो फ्रेंस फिर वर वर फाईब पीपल सद्ट आप मर्श नगीडियो प्लिड़ का और वीड़ के प्लिडियो डियो दाल रहा हूं ताकि यह बहुत स्पाइसी अब जाल रहा हूं हाफ टेबल स्पून तर्मरिक यानि हल्दी और इसमें हम डालेंगे धनिया पावडर कु्रियांडर यह बोहत eezy है Japanese इसलिये मैं सार इंग्रिडिएंस एक ही साथ डाल रहा हूं और अब मैं डालुँगा भाफ टेबल सपून गरम मसाला और मैं इस पर डालुगा अनदर हाफ टेबल सपून अफ यिक न मीट मसाला तो चिकन मीट मसाला अगें हाफ टेबल स्पून उससे ज्यादा मत डालिए क्योंकि हमारे स्पाइस बहुत होते हैं और हम इसमें डालेंगे धही हाफ किलो के लिए 150 ml धही लीजिए and now I'm going to put green chilies, हारी मिर्ची थोड़ा सा टेस्ट के लिए spice के लिए नहीं चाहिए तो मत डालिए अगर spice कम करना है धनिया डालिए धनिया बहुत important है बहुत सारा धनिया और मैं पुदीना यूज़ करने वाला हूँ और अब इसको marinate कर लेते हैं mix कर लेते हैं अच्छी तरह और इसको marinate क कर लेंगे refrigerate करके for two hours two hours of marination या refrigeration कर लेते हैं second step होता है एक pan ले लेते हैं जिसमें हलका oil डालके one and half onion बड़ा बड़ा कट करके onion को न हम एक पैन में डाल लेते हैं और इस onion को ऊपर हम डालते हैं green chilies again मैं green chilies डाल रहा हूँ क्योंकि मुझे spicy पसंद है I like it spicy if you don't want please don't put green chilies and after green chilies what we will do is थोड़ा सा मसाला डालते हैं मसालास in the sense I'm gonna put some spices वही हमारा होगा लॉंग, ilaichi, flour, spice, zira, zira powder and cinnamon we will mix all of this together सब को एक ही साथ डालके mix करेंगे और again onion को हम brown नहीं करेंगे या बहुत fry नहीं करेंगे इसके उपर again आप देखिए मैं coriander डाल रहा हूँ और मैं बहुत सारा पुदीना डाल रहा हूँ इस dish में बहुत flavory और बहुत अच्छा आता है तो बिर्यानी में हमेशा coriander और पुदीन का कभी भी कंजूसी मात कीजिएगा ज्यादा डालिये flavor अच्छा आएगा और इसको हम हलका सा पैन में टॉस कर लेंगे और हलका सा इसको mix कर लेंगे ताकि वो जो जीरा पाउडर मेंने डाला था पूरा onion के ऊपर अच्छी थरा coating आ जाए तूस अच्छी रची आएयर आएगे भी तैजिल किता अच्छी तेजिंगा आएब अच्छी पूदीन पूराक आएगा जाएगा व्लार देवर पूरा जाएब पूरा में रहे जाएगा नियुक्तव स्कूरा पवराटें तो तो अड़गा पूरा पीस्तिस में हमाज दे बनाया था ओनियण को जिसको घ्रजब स्वालbn पर भाईव के बनाया था इस सब न कंप इसमें डालूंगे इसमें मैं डालूंगा 2 कोणिंजर कि दू करियांडर इसमें होंगे because यह natural है health के लिए बहुत अच्छा है तो इसलिए मैं ज्यादा यूज़ करता हूँ आप quantities देख के बनाईए और content भी देख के बनाईए अब देखें मैं जो बचा हुआ पुदीना है मेरे पास वो भी डाल रहा हूँ और मैं बचा हुआ कुरियाइंडर भी डाल रहा हूँ य वो था black pepper तो I can put the black pepper directly into this you can put it even in the pan because I had forgotten मैं यहाँ डाल रहा हूँ उसको तो मैंने 2 टेबल स्पूट और फ्रेंस मैंने black pepper डाल दिया है अभी इसमें और इसको मैं कर लूंगा fine paste आप इसको पूरा पेस्ट बना सकते हो fine paste मैं इसको semi paste बना रहा हूँ क्योंकि मुझे वो flavor आन उसको बहुत paste कर दोगे तो fine नहीं बने वो flavor नहीं आएगा तो हमने paste बना दिया अभी हमें pan लेंगे जिसमें oil डालेंगे then we are gonna put bay leaves एक दो उसके बाद थोड़ा और garlic डालूंगा और अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा ginger again और इसको हम थोड़ा toss कर लेंगे again ginger और गार्लि बहुत green chilies spicy अगर यह spicy चाहिए किसी को बिर्यानी तो यह डाल सकते हैं वरना यह सब optional है तो इसको डालने की जरूरत नहीं है अपको mild spicy चाहिए तो green chilies कम डालिए तो अब मैं डालूंगा इसमें tomato tomato one and half cut tomato finely chopped tomatoes मैं इसमें डालूंगा tomato से आपका जो spice level है वो थोड़ा कम हो जा लेंगे और tomato को हम cook करने देंगे उसको थोड़ा soft होने देंगे तो इसको थोड़ा हम toss करते रहेंगे pan में तो pan में toss करते हुए ही हम इसमें अभी डालेंगे वो जो mixture जो हमने बनाया था वो mixture डालेंगे जो mixi में हमने बनाया था सारे onion का paste जो बनाया था हमने वो देखे मैं डाल रहा हूं पूरा डाल रहा हूं तो डालने के बाद फ्रेंद्स इसको मैं कुक करने दूंगा एक 15-20 मिनिट्स ताकि सारा वेजटेबल्स कुक हो जाए और अब डालूंगा मैं इसमें चिकन ये देखे दो आवर मारिने हुआ है ये चिकन कश्मीरी लाल मिर्च तो दो कलर अवा चिकन हाँ तो अवे लाल आए लाल वे एकता एक कर्यार अडा एक पूर अश्ड़ी के बाद के लाल पर लाले आखे पूरी देखे बाद बाद वाल वे बालें मैं इसको बहुत पकाना नहिया तो अबर एक रड़ फिर एक्ट बाद आए it and I'm just mixing it so that I don't waste anything so this is what you will see after 35 to 40 minutes of the chicken cooking in sim that is when I will be adding rice that is 35 minutes ke baad मैं rice add कर रहा हूँ two and half cups of rice मैं इस मैं add कर रहा हूँ अब rice add कर दिया है मैंने तो इसको हलका सा mix कर लेंगे ताकि rice और chicken और यह जो flavors बन रहा है guys यह सारे अच्छी तरीके से rice में mix हो जा है and once this is settled rice को आप level कर दोगे then put equal amount of water if you have taken two and half cups of rice then put two and half cups of water and all you need to do now is wait I am cooking this biryani in sim मतलब low flame में इसको पका रहे हैं तो please flame high मत कीजिएगा हलका सा mix को एक mix दूँगा और mix करने के बाद मैं इसको छोड़ूँगा 25 to 30 minutes and 25 minutes के बाद friends यह देखिए आप देख सकते कि आपका biryani यह अल्मोस्त बन रहा है and इसको हलका सा टॉस कीजिए ताकि rice grains ब्रेक ना हो या चिपके नहीं तो you have to be very gentle at this stage for a perfect biryani now I am going to add around 8 to 10 teaspoons of ghee घी डाल रहा हूं 8 से 10 tablespoon मुझे घी का फ्लेवर बहुत बड़ी आता है biryani में वह normally end stage पे ही डालते है तो 8 to 10 tablespoons of good desi ghee is what you need to put on at this point of time and give it another 15 minutes for the entire water to evaporate and then you will see your biryani is actually ready to be served garam garam biryani को कभी serve मत कीजिए once you switch off your gas please give it for another 10 to 20 minutes for it to cool down our biryani is now ready friends and I think we should go ahead with serving this biryani on a plate for my family and friends I hope you like this video my dear friends so please do share this video subscribe and please do like our videos ये मेरा आपके साथ एक request है और अगर आपको कोई feedback है इस video के बारे में जो मैं improve कर सकता हूँ please मुझे बता ये तो इस biryani को अब हम करेंगे serve ये देखें friends ये final outcome है थोड़ा बहुत पानी है जो सूख जाएगा मैंने gas off कर दिया है और इसको छूड़ूँगा मैं 25 minutes तक ताकि मैं एक अच्छा biryani खा सकूँ ये देखें friends this is the outcome I hope you like this video so do take care of yourself until I get you my next video